Hello friends, welcome to the Shabana's kitchen. क्या आपकी भी sabudana खिचड़ी परफेक्ट खिली खिली नहीं बनती है? तो आज मैं आपके साथ टिप्स और ट्रिक्स के साथ आपको परफेक्ट खिली खिली sabudana खिचड़ी बनाने का तरीका बताऊंगी, जिसे देखकर आप भी आसानी के साथ इसे बनाकर ब्रेकफास्ट में एंजॉय कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल के आइकन को दबाएं। तो चलिए sabudana खिचड़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। sabudana खिचड़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बोल साबूदाना ले लिया है, जो मेज़रमेंट के हिसाब से तकरीबन डेढ़ सौ ग्राम है। तो सबसे पहले हम इसे एक बड़े से बोल में ट्रांसफ़र करेंगे, क्योंकि इसे हमें वॉश करना है। साबूदाना के ऊपर जो वाइट पाउडर फॉर्म लगा होता है वो इसका स्टार्च होता है, तो इसे वॉश करना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो चलिए फिर हम इसे वॉश करते हैं। तो साबूदाना को कम से कम तीन से चार पानी से हमें वॉश करना है, क्योंकि इसमें जो स्टार्च होता है उसे वॉश करना बहुत ही ज़रूरी होता है। इसकी वजह से भी खिचड़ी हमारी चिपकी बनती है। तो आप देख सकते हैं कि इसका पानी किस कदर सफ़ेद हो चुका है, तो ये इसके स्टार्च की वजह से है। तो इसे वॉश करके निकालना बहुत ज़रूरी होता है। तो पानी थोड़ा साफ़ हो जाए, तीन से चार पानी तक हम इसे वॉश कर लेंगे। तो ये पहली टिप है कि हमें साबूदाना को अच्छी तरीके से वॉश करना है, कम से कम तीन से चार पानी तक। तो ये देख सकते हैं कि अब थोड़ा पानी साफ़ हो चुका है, तो अब मैं इसे भी निकाल दूँगी। तो ये देखिए मैंने साबूदाना को अच्छी तरीके से वॉश कर लिया है। अब हम इसे सोक करने के लिए पानी ऐड करेंगे। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है कि पानी कितना ऐड करना है। तो मैंने जिस बोल से साबूदाना लिया था उसी बोल से मैं सेम मेज़रमेंट पानी ऐड कर रही हूँ। अगर आप न्यू है sabudana khichdi बनाने में तो आप थोड़ा सा पानी और कम कर दें। तो हमें पानी उतना ही ऐड करना है जितना कि इसमें साबूदाना अच्छी तरीके से डूब सके, ओवर नहीं ऐड करना है वरना ओवर सोक्ड हो जाएगी। अब हम इसे पाँच से छः घंटे के लिए सोक करने के लिए रख देंगे। तो तकरीबन पाँच घंटे हो चुके हैं। तो ये देखिए साबूदाना कितने अच्छी तरीके से फूल चुकी है और पानी भी एकदम एब्जॉर्ब्ड हो चुका है, एक एक दाना अलग-अलग है। तो ये दूसरी टिप्स है कि आपको पानी सिर्फ साबूदाना के डूबने तक के ऐड करना है। तो चलिए अब हम खिचड़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए मैंने एक कढ़ाई में दो टेबल स्पून कुकिंग ऑयल मैंने गर्म करने के लिए रख दिया है और मैंने यहाँ पर एक बड़े साइज़ के आलू को बॉईल करके इसे क्यूब्स में कट कर दिया है। तो ऑयल हमारा गर्म हो चुका है, तो अब मैं इसमें अपने बॉइल्ड आलू को डाल दूँगी और इसे तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से एक क्रिस्पी टेक्सचर आने तक के मैं इसे फ्राई करूँगी। तो इस तरीके से फ्राई करके जब हम खिचड़ी में आलूओं को ऐड करते हैं तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो कम से कम तीन से चार मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए आलू में एक अच्छा सा क्रिस्पी टेक्सचर आ चुका है। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल देंगे। आप चाहे तो बिना फ्राई किए हुए भी खिचड़ी में आलूओं को ऐड कर सकते हैं, लेकिन फ्राई करके जब ऐड करते हैं तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है खिचड़ी में।
अब उसी ऑयल में मैं हाफ़ टी स्पून ज़ीरा ऐड करूँगी और हाफ़ टी स्पून में राई के दाने भी ऐड करूँगी और इन दोनों को सबसे पहले अच्छी तरीके से हम चटकने देंगे। तो जैसे ही अच्छी तरीके से चटक जाएगी तो हम इसमें आठ से दस पत्ते करी लीव्स के ऐड कर देंगे। अब मैं तीन हरी मिर्चों को बारीक कट करके इसमें डाल रही हूँ, आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के अनियन को बारीक चॉप करके इसमें डाल दिया है। अब हम इसे तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से सौटे कर लेंगे। तो एक हल्का सा कलर चेंज होने तक के हमें अनियन को सौटे करना है, ज़्यादा गोल्डन कलर नहीं करना है। तो आप देख सकते हैं कि अनियन का कलर थोड़ा सा चेंज हो चुका है। तो अब मैं यहाँ पर रोस्टेड पीनट्स ऐड कर रही हूँ। इसका क्रंचीनेस बहुत ही अच्छा आता है इस खिचड़ी में। तो अब ये तमाम चीज़ें सौटे हो चुकी है। अब हम इसमें सोक किया हुआ साबूदाना ऐड कर देंगे और इसे एकदम हल्के हाथों से हम तमाम चीज़ों के साथ मिक्स करेंगे। तो बहुत ही हल्के हाथों से हमें इसे चलाना है, ज़्यादा बिल्कुल ना चलाए वरना ये तमाम चीज़ें मैशी हो सकती है और हमारी खिचड़ी ख़राब बन सकती है। तो चारों तरफ से हमें इसे सौटे करते हुए हमें इसे पका लेना है। तो आप देख सकते हैं कि ये कितना खिला खिला बन रहा है। तो आप भी तमाम टिप्स को फॉलो करके एक परफेक्ट खिली खिली sabudana खिचड़ी बना करके ब्रेकफास्ट में एंजॉय कर सकते हैं। तो मीडियम फ्लेम पे हम इसे दो से तीन मिनट के लिए मिक्स करेंगे और इसे सौटे कर लेंगे। तो देखिए आप इसे देख सकते हैं कि थोड़ा थोड़ा साबूदाना का कलर चेंज हो रहा है, ये ट्रांसपेरेंट हो रही है। तो अब मैं यहाँ पे अपने जो फ्राइड करके मैंने पोटैटोज़ को रखे थे वो मैं ऐड कर दूँगी और इसी के साथ मैं यहाँ पे इसका नमक भी डाल दूँगी। तो मैंने हाफ़ टी स्पून ऐड किया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दें और एकदम हल्के हाथों से इसे भी हमें मिक्स कर लेना है। बहुत ही टेस्टी बनकर ये तैयार होती है sabudana खिचड़ी। तो तकरीबन एक मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि साबूदाना का एक एक दाना ट्रांसपेरेंट हो चुका है। इसका मतलब हमारी खिचड़ी बिल्कुल तैयार है। अब मैं इसमें कुछ फ्रेश धनिया की पत्ती के साथ इसे गार्निश करूँगी। तो अब हमारी sabudana खिचड़ी परफेक्ट तैयार है। तो मैंने इसे एक प्लेट में अब डिश आउट कर लिया है। तो आप देख सकते हैं कि ये कितनी डिलीशियस लग रही है देखने में और जितनी ये देखने में डिलीशियस है उतनी ये खाने में भी डिलीशियस है। तो आप ज़रूर इस तरीके से बनाएं। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में इसे शेयर भी करें। और अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you for watching.